Hello everyone, welcome to Genique Education. This is your teacher Anup Tiwari. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने फ्यूचर के लिए, अपने करियर के लिए, अपने माँ बाप के लिए दिल लगा के मेहनत कर रहे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को मैं बता दूं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है जो आपका एमटेक और एमएस प्रोग्राम्स के जो एडमिशन्स है IIT Bombay में वो स्टार्ट हो गया। उसका जो आपका जो एडवर्टाइजमेंट है वो आ गया है। तो यहाँ पर जैसा कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा, देखिए यहाँ पर लिखा है tentative schedule for the admission of MTech and MS by research program through GATE score. ठीक है, जो आपने इस साल GATE 2022 दिया है, इसके थ्रू आपके जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। मैं सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में कि क्या क्या डेट्स हैं आपकी, कितनी आपकी फीस लगेगी, कैसे आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से ब्रांचेस के लिए, कौन कौन से डिपार्टमेंट में आपका डायरेक्ट एडमिशन हो सकता है, किस किस डिपार्टमेंट के लिए आपको इंटरव्यू होगा, अगर इंटरव्यू और रिटन टेस्ट होगा तो कब आपको बुलाया जाएगा, सारी चीजें यहाँ पर अवेलेबल है। ठीक है, ये जो इंफॉर्मेशन है, ये जो पीडीएफ है, ये मैंने डायरेक्ट GATE के जो IIT Bombay के वेबसाइट से मैंने निकाला है, बट स्टिल मैं यहाँ पर चीजें आप लोगों को समझा देता हूँ ताकि आपको आसानी से ये चीजें समझ में आ जाए। तो यहाँ पर आप लोगों का एमटेक प्रोग्राम और एमएस बाय रिसर्च प्रोग्राम, जो एमएसआर प्रोग्राम होता है, इसके लिए आपके एडमिशन है, आपको लिखा भी गया है ऑटम सेमेस्टर। ठीक है, जो आपका जो ये एडमिशन प्रोसेस है ये पूरा कंप्लीट आपका मई जून तक होता है, और जो आपका सेशन स्टार्ट होता है फ्रेंड्स वो जुलाई अगस्त से आपके डिफरेंट डिफरेंट आईआईटीज में स्टार्ट हो जाते हैं, बट मेनली जुलाई अगस्त से आपके जो नया सेशन है वो स्टार्ट हो जाता है। Now very important, देखिए यहां पर जो एडवर्टाइजमेंट आया था आईआईटी के वेबसाइट में वो 16 मार्च को आया था। ठीक है, जो मेन चीज आपको ध्यान रखनी है वो ये रखनी है कि आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस है ये 21 मार्च से स्टार्ट हो चुका है, और ये कब तक चलेगा, लास्ट डेट कब है इसका, 12 अप्रैल तक है। ठीक है, depending on the Covid situation ये जो आपका अप्रैल 12 तारीख है ये हो सकता है बढ़े, बट आप इतना लेट मत करिएगा। ठीक है, अगर आपका GATE स्कोर बहुत हाई है तो आप एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि आप पीएसयू में भी जॉब लगाएंगे, लेकिन स्टिल मैं कहूंगा कि आप यहां पर जो फॉर्म है उसको फिल कर दें, बहुत ज्यादा फीस नहीं है इसका, मैं उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा। और अगर आप किसी इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच में भी अप्लाई करते हैं तो उसके लिए इंटरव्यू या फिर आपके रिटर्न एग्जाम के लिए अगर आपको कॉलिंग की जाएगी तो ये आपको 25 अप्रैल 2022 तक की जाएगी। यहां पर लिखा भी है to display the list of the candidates call for teaching assistantship program, research assistantship program for written test और इंटरव्यू। ठीक है, और भी यहां पर कुछ कुछ प्रोग्राम्स दिए हैं, बट यहां पर मैं जो मेनली आप लोगों से डिस्कस करना चाह रहा हूं वो टीचिंग असिस्टेंटशिप और रिसर्च असिस्टेंटशिप प्रोग्राम के लिए करना चाह रहा हूं, क्योंकि जो मैक्सिमम में से आप लोग में से जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स हैं वो एमटेक दो साल का जो आप प्रोग्राम करते हैं जिसमें आपको 12.4 थाउजेंड जो आपको स्टाइपेंड मिलता है, ये आपके टीचिंग असिस्टेंटशिप प्रोग्राम के अंडर आता है, ठीक है। इसमें जो GATE स्कोर, जो GATE कट ऑफ जाता है वो काफी हाई जाता है, लेकिन अगर आप आईआईटी जैसे प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट से पढ़ना चाहते हैं तो कम GATE स्कोर में भी आप कर सकते हैं। उसके लिए आप रिसर्च असिस्टेंटशिप प्रोग्राम को में अप्लाई कर सकते हैं। और सच मानिए मेरी बात, यहां पर जो अपॉर्चुनिटीज मिलती है वो बराबर की मिलती है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई टीचिंग असिस्टेंटशिप में है तो उसको ज्यादा अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा, कोई आरएम है तो उसको कम मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर आपका GATE स्कोर बहुत हाई नहीं भी है, ठीक है, तो दूसरों की बातों में ना आए, कम GATE स्कोर में भी आप आईआईटी में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पर अभी तो मैं टीचिंग असिस्टेंटशिप की बात करता हूं, जो टीए जो प्रोग्राम है आप लोगों का, जो टू इयर्स का जो प्रोग्राम होता है, यहां पर ये जितनी भी ब्रांच है, ठीक है, यहां पर ये ब्रांचेस आपको दी गई है, A B M C S C C S G S, ये सारे आपके ब्रांचेस हैं। इन ब्रांचेस के लिए डायरेक्ट GATE स्कोर के बेसिस पे एडमिशन होंगे, ठीक है। इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच के लिए रिटर्न या इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा, वो भी आगे मैं आपको बता देता हूं। अच्छा, पेमेंट ऑफ फीस की अगर मैं बात करूं तो यहां पर जनरल कैटेगरी के लिए थ्री हंड्रेड रुपीज है और जो एससी एसटी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए वन फिफ्टी रुपीज है, ठीक है। स्टिल मैं आपसे कहूंगा कि एक बार जब ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है तो आप जाके वहां पर इसको प्रॉपर चेक करिए, बट जितनी इंफॉर्मेशन मुझे है उसके हिसाब से three hundred rupees for general candidates, EWS candidates, OBC candidates और जो SC ST and PWD candidates हैं उनके लिए वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज आपका यहां पर फीस लगेगा। हर आईआईटीज का अपना अलग अलग फीस होता है। चलो उसके बाद यहां पर एक और चीज देखिए, यहां पर हर कैटेगरी के लिए, चाहे आप टीचिंग असिस्टेंटशिप की बात करें, रिसर्च असिस्टेंटशिप की बात करें या और किसी प्रोग्राम की अगर मैं बात करूं, तो कौन कौन से ब्रांचेस में आप लोगों को डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा या डायरेक्ट आपका एडमिशन है। तो देखिए यहां पर एरोस्पेस इंजीनियरिंग के अगर आप ब्रांचेस की बात कर रहे हैं तो यहां पर आपको डायरेक्ट एडमिशन है। अगर आप आरए प्रोग्राम में भी यहां पर एडमिशन लेना चाहते हैं तो डायरेक्ट एडमिशन होगा आपके GATE स्कोर के बेसिस पे। इसके अलावा अगर आप bio science and bio engineering में है तो आपका डायरेक्ट एडमिशन है। केमिकल इंजीनियरिंग में है आपका डायरेक्ट एडमिशन यहां पर होगा। जहां जहां पर ये डायरेक्ट एडमिशन लिखा है इसका मतलब डायरेक्ट आपका GATE स्कोर के बेसिस पे आपका एडमिशन होगा। अच्छा, ये जो GATE स्कोर के बेसिस पे जो आप रजिस्ट्रेशन करते हैं वो आप कहां पे करते हैं, ध्यान से देखिए, आप सीओएपी पोर्टल पे करते हैं, कॉमन ऑफर एक्सेप्टेंस पोर्टल। जैसे एनआईटीज के लिए सीसीएमटी एक कॉमन पोर्टल प्रोवाइड करता है, उसी तरह से आईआईटीज एंड एक पीएसयू भी इसमें है। तो ये आईआईटीज भी अपना एक कॉमन एक पोर्टल बनाई है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, उनके ब्रांचेस में अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका रजिस्ट्रेशन नंबर आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अनटिल एंड अनलेस आपका कोप का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, आप आईआईटीज में अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये चीज आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए direct admission computer science and engineering, यहां पर भी आपको डायरेक्ट एडमिशन है। अच्छा, अगर आप एमएस प्रोग्राम करना चाहते हैं, एमएसआर प्रोग्राम जो है department of computer science and engineering में, तो यहां पर देखिए आपका टेस्ट कंडक्ट होगा 2 मई को और इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा 3 से 12 मई के बीच में। तो ये टेबल से बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा आपको। टेबल में मैं यही ये टेबल में इसलिए शो कर रहा हूं क्योंकि इससे आपको एक रफ आइडिया लगे कि कौन कौन से ब्रांचेस में आपका डायरेक्ट एडमिशन है और किन किन ब्रांचेस के लिए आपको टेस्ट और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। बहुत ध्यान से मेरी बात समझेंगे, जो इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेस होते हैं उनमें जनरली टेस्ट और इंटरव्यू रखा ही जाता है और इसमें जो आपके रिसर्च का, जो आपके पढ़ाई का डोमेन है compare to your core domain काफी बड़ा होता है, तो अपॉर्चुनिटीज भी आपको काफी अच्छी मिलती हैं, तो don't miss this chances also. और इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेस में यह भी एक फायदा होता है कि एक बार आपको इंटरव्यू के लिए बुला लिया गया, एक बार आपको रिटन टेस्ट के लिए बुला लिया गया, उसके बाद आपका GATE स्कोर क्या है इससे फर्क नहीं पड़ता। आपको वहां रिटर्न और इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्म करना है, अगर आप वहां अच्छा परफॉर्म कर गए तो आपका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। ओके, सो यहां पर और देखिए MS by research in data science and artificial intelligence, ठीक है। अगर आप इस प्रोग्राम को करना चाहते हैं तो इसका भी टेस्ट 2 मई को है, 3 से 12 मई के बीच इसका इंटरव्यू होगा। चलिए, earth science direct admission, electrical engineer, देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के इतने सारे क्लासिफाइड सब ब्रांचेस है, सब ब्रांचेस, तो यहां पर भी आपका डायरेक्ट एडमिशन है। एनर्जी सिस्टम इंजीनियरिंग के लिए आपका रिटर्न टेस्ट होगा 17 मई 2022 को, ठीक है। तो काफी टाइम है, तो आप इसके लिए अभी भी प्रिपेयर कर सकते हैं, तो ओके। इसके बाद इंटरव्यू आपका 19 मई को है। Environmental science and engineering department direct admission है। अब यहां पर एक चीज मैं आप लोगों को और अच्छे से समझा दूं। फॉर एग्जाम्पल मैं एक मैकेनिकल इंजीनियर हूं, तो मैंने मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए IIT Bombay में वो कौन कौन से ब्रांच के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनका कितना कट ऑफ गया था प्रीवियस ईयर में, ये मैंने वहां पर शो किया, मैंने उस पर एक वीडियो बनाया है, ठीक है। तो वीडियो जाके आप जरूर देखिएगा। उस वीडियो से आप ये पता कर सकते हैं कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट कौन कौन से इनमें से डिफरेंट ब्रांचेस में अप्लाई कर सकते हैं। उसी तरह से अगर आप सिविल इंजीनियरिंग के हैं, केमिकल के हैं, इलेक्ट्रिकल के हैं, तो आप लोगों को ये बात पता होनी चाहिए कि आप कौन कौन से डिपार्टमेंट में अप्लाई कर सकते हैं और किस डिपार्टमेंट में डायरेक्ट एडमिशन है और किस डिपार्टमेंट के लिए आपको इंटरव्यू एंड रिटन टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग का हमने बनाया है, सिविल का देवेश सर बनाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिकल ECIN का जो है पंकज सर, सोहेल सर और चंदन सर वीडियो लेके आएंगे। चलिए, इसके बाद direct admission geo informatics and natural resource engineering GNR, इसमें डायरेक्ट एडमिशन है। Industrial engineering and operational research direct admission. Mechanical engineering, जैसा कि मैंने आपको बताया मैकेनिकल इंजीनियरिंग के जो कोर है जिसमें थर्मल होगा, डिजाइन होगा, ठीक है, फ्लूइड मशीनरी, फ्लूइड के जो होंगे, इसमें देखिए डायरेक्ट एडमिशन है, ठीक है। Metallurgical engineering and material science direct admission, materials manufacturing and modelling direct admission, ठीक है। टेक्नोलॉजी एंड डेवलपमेंट, ये जो आपको डेट यहां पर क्लियर ऐसे दिखी नहीं है, बट यहां पर मुझे जितना देख के लग रहा है इसको कि यहां पर आपका रिटर्न एंड इंटरव्यू होगा, ठीक है। यहां पर मैंने इसे डायरेक्टली IIT Bombay के वेबसाइट से डाउनलोड किया है, तो ये जितना देख के मुझे समझ में आ रहा है कि यहां आपका 6-7 मई को आपका रिटर्न हो सकता है और 8 तारीख को आपका इंटरव्यू हो सकता है, depending on the number of seats, ठीक है। चलिए, इसके अलावा आपका urban system, centre for urban science and engineering, direct admissions, ठीक है। सो ये रहा आप लोगों का सारा इंफॉर्मेशन, सेमेस्टर, ये सब रजिस्ट्रेशन और जो भी आप लोग इसको अपना इसको देखेंगे प्रॉपर। लेकिन मैं आप लोगों को यहां पर क्लियरली एक चीज बता दूं कि कॉमन ऑफर एक्सेप्टेंस पोर्टल में जाके रजिस्टर जरूर करें। कॉमन ऑफर एक्सेप्टेंस पोर्टल जो कोप की जो पोर्टल है वो ओपन हो चुकी है, उसके रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप डिफरेंट आईआईटीज में जब अलग से एडमिशन प्रोसेस में जाएंगे तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लगेगा, ठीक है। इसके अलावा एक और ब्रांच होता है, last but not the least, इसके अलावा एक और ब्रांच होता है सिटारा ब्रांच, ठीक है। सिटारा ब्रांच एक बहुत होता है, ये बहुत अच्छा ब्रांच है, एक इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच है, इसके लिए भी रिटर्न एंड Interview होता है, वो यहाँ पर आपको शो नहीं हो रहा है, लेकिन ये hidden branches, one of the hidden branches भी कहा जाता है इसको ऑफ IIT Bombay. और इसके लिए बहुत ज़्यादा GATE स्कोर की जरूरत नहीं है, लो GATE स्कोर पे भी इनफैक्ट अगर आपका 600 प्लस GATE स्कोर है, मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं, तो भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। जैसा कि मैं बार बार कहता हूं कि इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच के लिए एक बार आपको रिटर्न एंड इंटरव्यू के लिए कॉल हो गया, उसके बाद आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों को ये पीडीएफ चाहिए तो मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। ये पीडीएफ आप लोगों को, ठीक है, अगर आप सिविल या मैकेनिकल के स्टूडेंट हैं, अगर आप मेनली सिविल या मैकेनिकल के स्टूडेंट्स हैं, तो GATE civil mechanical, GATE civil mech आपका ये जो है Genique Education, जेनिक, ये जो आपका जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, मैं इसको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, उसमें आप ज्वाइन हो जाइएगा टेलीग्राम चैनल पे। और इसके बाद जो सिर्फ सिविल एंड मैकेनिकल के स्टूडेंट्स हैं तो मैं ये जो पीडीएफ है उनको वहां पर सेंड कर दूंगा, ठीक है। तो ये रहा इंफॉर्मेशन। अगर और आईआईटीज के जैसे जैसे मुझे पता चलता जाएगा मैं बताते जाऊंगा। और जो और भी जो जैसे आईआईटी रुड़की है, आईआईटी खड़गपुर है, इनके जो प्रीवियस ईयर्स के जो कट ऑफ वाले वीडियो हैं वो भी मैं लेके आऊंगा, ताकि आपको एक रफ आइडिया होता जाए कि आप किस तरह से कौन कौन से ब्रांचेज में अप्लाई कर सकते हैं और आपका कितना GATE स्कोर होना चाहिए ताकि वहां पर आप एडमिशन ले सकें। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, इसको सभी लोग देख सकते हैं। बट जो मैं जो आफ्टर GATE सीरीज ला रहा हूं, मैं मेनली मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए ला रहा हूं, ताकि आपको एक प्रॉपर गाइडेंस में प्रोवाइड कर सकूं। सिविल के लिए देवेश सर ला रहे हैं और जो हमारी हायर मैनेजमेंट है वो इलेक्ट्रिकल ECIN पे वीडियोस ला रही हैं, ठीक है। तो इसी तरह के और वीडियोस के साथ मैं आता रहूंगा। तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें। Thank you so much.